तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने acceleration के कॉन्सेप्ट को समझा था और जो acceleration के टाइप्स है उसको भी साथ में समझा था, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग उसी टॉपिक के ऊपर बेस्ड यानी acceleration के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो आप लोग अच्छे से देखते रहना, लास्ट तक देखना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आप लोगों को एक क्लियर आइडिया हो जाएंगे कि velocity की कहानी क्या है, velocity के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, फिर velocity निकलने के बाद उससे acceleration कैसे सॉल्व करेंगे, वो सब क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। क्या पूछा क्वेश्चन में, एक आपको इक्वेशन देकर रखा, the displacement of a particle moving along x axis is this much, ठीक है। तो बिफोर क्लास 11 यानी क्लास 9 10 में आपको velocity हो या acceleration हो या जो डिस्प्लेसमेंट है, पोजीशन है, उसका वैल्यू डायरेक्टली देके रखा था, ठीक है। Let's say एक पोजीशन कुछ दे दिया 20 मीटर है ना, velocity कुछ दे दिया 40 मीटर पर सेकंड, तो डायरेक्टली वैल्यू मिलते थे वहाँ पे। लेकिन 11 में आप लोगों को डायरेक्टली वैल्यू नहीं मिलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल पोजीशन यहाँ पे आपको देके रखा है, एक्स की वैल्यू कितना 18t plus five T square, ठीक है। तो यहाँ पे पोजीशन एक इक्वेशन के हिसाब से देख के रखा, ठीक है, डायरेक्टली वैल्यू नहीं दिया। तो उस केस में आप लोगों को वैल्यू अगर निकलना है, जैसे कि velocity हो या acceleration निकलना है, तो कैसे निकालोगे, ठीक है। तो टेक्निक को समझना मैं कैसे करता हूँ यहाँ पे, है ना। तो देखो पहला क्या निकलने दिया आपको, instantaneous velocity at t is equal to 0 second, 2 second, okay. तो t is equal to 2 second में instantaneous velocity कितना होंगे, instantaneous velocity कितना होंगे, ठीक है, वो निकलने दिया। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि instantaneous velocity का जो फॉर्मूला है वो क्या था, v is equal to dx by dt, ठीक है। बेसिकली पोजीशन की डिफरेंशिएशन विथ टाइम, तो यहाँ से velocity हम निकल लेंगे, ठीक है। वहां पे टाइम की जगह पे हम लोग 2 सेकेंड बिठा देंगे, काम खत्म, ठीक है। तो इसको आप लिखोगे x की जगह पे आप क्या लिखोगे, ये जो इक्वेशन दे के रखा 18t plus five T square, ठीक है। तो इसको आप लिखोगे d d t eighteen t plus, आपको आता है ना डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन करना, हम्म, बोलो आता है कि नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यह है डिफरेंशिएशन, ओके। फिर इसको कैसे डिफरेंशिएट करोगे, अगर नहीं आता है देखो मैं बेसिक से दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो v is equal to you can write 18 जो है ये कांस्टेंट है, 18 is a constant, तो 18 डिफरेंशिएशन के बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो ऑलवेज ये रूल है, कांस्टेंट बाहर हो जाते हैं डिफरेंशिएशन से, ओके। तो you can write 18 d t by d t plus क्या लिखोगे, प्लस फाइव बाहर आ जाएंगे, five d t by d t square, okay. तो आप लिखोगे five d t square by d t, ऐसे लिखोगे, ठीक है। तो अभी इसका डिफरेंशिएशन कितना होंगे, एटीन होंगे, d t by d t is one, तो आप लिखोगे यहाँ पे फाइव, इसका वैल्यू होंगे टू टी। अभी क्वेश्चन है इसका डिफरेंशिएशन टू टी कैसे हुआ, ठीक है, उसको देखो अच्छे से। एक रूल है डिफरेंशिएशन की, रूल क्या है कि d x to the power n by d x is equal to क्या लिखोगे, n x to the power n minus one, ठीक है, ये रूल है, ओके। तो अगर यहाँ पे एन की जगह पे हम कुछ ले ले suppose, okay, d x to the power suppose three ले ले, ठीक है, तो यहाँ पे नीचे लिखेंगे एक्स, तो यहाँ पे थ्री होंगे, x to the power three minus one होंगे, ठीक है। तो basically it will become three x square, fine. तो अगर यहाँ पे थ्री की जगह पे टू ले ले तो उसको हम लिख सकते हैं टू माइनस वन, है ना। तो यहाँ पे कितना आएंगे, टू माइनस वन इज वन, तो वन लिखना ना लिखना कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे टू आएंगे, इस थ्री की जगह पे भी टू आएंगे, ठीक है। तो एन जो है एन आगे आ जाता है, ये है रूल, ओके। तो अगर x की जगह पे हम t लिखे तो सिमिलरली आप रिप्लेस कर सकते हो, d t square by d t लिखोगे is equal to two t to the power two minus one होंगे, टू माइनस वन इज वन, तो आंसर कितने आएंगे, टू टी आएंगे। क्लियर है, इजी। तो यहाँ पे d t square by d t इसका डिफरेंशियल आंसर कितने होंगे, टू टी होंगे, ठीक है। You can write it as eighteen plus five into ten t होंगे, ठीक है। तो velocity का वैल्यू इतना आया, ठीक है, एक इक्वेशन है। आपको पूछा t is equal to two second में velocity कितना होंगे, तो बेसिकली t की जगह पे आप टू लिखोगे, ठीक है, at t is equal to two second, ये तो पूछा ना, ठीक है। For that v is equal to you'll write eighteen plus ten into two लिखोगे t की जगह पे, ठीक है। तो it will become ten to the twenty, तो it will become thirty eight metre per second is the SI unit of velocity, ठीक है। तो इतना velocity की वैल्यू आया, ठीक है। फिर क्या पूछा आपको, average velocity between t is equal to two second and t is equal to three second, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं, क्या पूछा आपको नंबर टू में, एवरेज velocity ये पूछा है ना, between t is equal to two second and t is equal to four दिया गया, हाँ, तो t is equal to three second, ठीक है। तो आपको एवरेज velocity निकालने दिया। तो एवरेज velocity का जो फॉर्मूला था वो क्या था, एवरेज velocity v average लिख देते हैं, ठीक है, is equal to change in velocity, ठीक है। तो change in velocity by change in time, इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, चेंज इन एवरेज velocity ना, चेंज इन पोजीशन होंगे या तो डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, बाय चेंज इन टाइम लिखोगे, ठीक है। आप लोग अच्छे से लिखना, चेंज इन टाइम नोट करते जाना, ठीक है। तो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट कितना होंगे, कैसे निकालोगे, उसके लिए एक डायग्राम से हम समझते हैं। ओके, तो लेट्स से ये जीरो सेकेंड है, है ना, यहाँ पे लेट्स से ये टू सेकेंड है, ठीक है, इसको मान लिया थ्री सेकेंड, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखना, टू सेकेंड में उसके पास velocity कितना होंगे, कैसे निकालोगे आप, उसके लिए आपके पास velocity की फॉर्मूला है v is equal to eighteen plus ten t, ठीक है। तो इसको यूज करके मिटाना होगा, ठीक है। तो आप लोग इसको नोट करके रखो। ओके, तो आपको क्या पूछा, एवरेज velocity, इसका मीनिंग क्या है, change in displacement by change in time, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट की चेंज जो होंगे कितना टाइम में आपको पूछा, पहले टू सेकंड में डिस्प्लेसमेंट कितना है वो निकाल लो, फिर थ्री सेकंड में डिस्प्लेसमेंट कितना है वो निकाल लो, ठीक है। For that we need the formula for displacement x is equal to कितना देकर रखा था, eighteen t plus five t square, ठीक है। तो ये जो पोजीशन की फॉर्मूला है ये देकर रखा, ठीक है। तो at t is equal to two second position कितना होंगे, उसके लिए आप t की जगह पे आप लिखोगे टू, तो x can be written as, इसको एक्स वन मान लिया सपोज, ठीक है। तो फिर you will write eighteen into two plus five into two, यहाँ पे स्क्वायर लिखोगे, ठीक है। एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स प्लस टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा twenty, so will write it as fifty six, okay, metre लिखोगे। तो ये है एक्स वन की वैल्यू, ठीक है। तो बेसिकली टू सेकेंड में उसका जो डिस्प्लेसमेंट है दैट इज कितना, फिफ्टी सिक्स मीटर। टू सेकेंड में फिफ्टी सिक्स मीटर वो ट्रेवल किया। फिर थ्री सेकेंड में, okay, t is equal to three second, three second में डिस्प्लेसमेंट कितना होंगे उसको कहा x two, that is eighteen into three plus five into three square, ठीक है। इसको आप क्या लिखोगे, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, ठीक है, प्लस फाइव इंटू नाइन होंगे ना ये, five into nine is forty five, okay. तो you can write it as ninety nine metre, ठीक है, यहाँ तक। तो एक्स टू का वैल्यू कितना आया, नाइन्टी नाइन मीटर, ठीक है। तो बेसिकली एक्स टू यानी थ्री सेकेंड में उसका जो पोजीशन है, थ्री सेकेंड में उसका पोजीशन कितना है, नाइन्टी नाइन मीटर, यानी इतना मीटर ट्रेवल किया थ्री सेकेंड में। क्लियर है यहाँ तक, ओके। तो अभी चेंज इन पोजीशन कितना होंगे, चेंज इन डिस्प्लेसमेंट कितना होंगे, तो यहाँ से शुरू किया टू सेकेंड से थ्री सेकेंड तक है कि नहीं, तो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट कितना होंगे यहाँ से यहाँ तक, नाइन्टी नाइन से आप इसको माइनस करोगे। यहाँ पे नाइन्टी नाइन मीटर का मीनिंग क्या है, जीरो से जीरो से यहाँ तक नाइन्टी नाइन मीटर, फिफ्टी सिक्स मीटर का मीनिंग है यहाँ से यहाँ तक फिफ्टी सिक्स मीटर। तो आपको ये चाहिए, तो उसके लिए आप क्या करोगे, इस नाइन्टी नाइन से इसको माइनस करोगे, ये मिल जाएंगे, है कि नहीं। तो आप लिखोगे 99 minus 56 and this is equal to 3 divided by 4, ठीक है, 43 मीटर लिखोगे। और चेंज इन टाइम कितना होंगे, 3 सेकेंड था पहले, minus 2 second, that is 1 second is the change in time, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिस्प्लेसमेंट, चेंज इन डिस्प्लेसमेंट कितना होंगे, 99 minus 56 that is divided by यहाँ पे 3 minus 2 is equal to 43 by 1 यानी 43 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो दिस इज द आंसर, ठीक है। Average velocity in between t is equal to 2 second and 3 second is 43 metre per second. इस तरह से सॉल्व करना होगा, आप लोगों को प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना होगा, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट क्या पूछा आपको, आपको पूछा instantaneous acceleration क्या होंगे, तो उसको कैसे निकालोगे, उसके लिए ये मिटाना होगा, आप लोग इसे नोट करके रखो अच्छे से, ठीक है। तो instantaneous acceleration चाहिए, कैसे निकालोगे, for that we have the formula instantaneous acceleration equal to क्या लिखोगे, dv by dt, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखो, जो v है, v का इक्वेशन कौन सी था, ये निकल लिया था हम लोगों ने 18 प्लस टेन टी, ठीक है। आप लिखोगे 18 प्लस टेन टी, ठीक है। तो इसको ब्रैकेट को तोड़ोगे कैसे, 18 प्लस डी डी टी, फिर यहाँ पे लिखोगे टेन टी, ओके। तो अभी यहाँ पे 18 इज ए कांस्टेंट, कांस्टेंट को डिफरेंशिएट करोगे इट विल बिकम 0, ठीक है, ये रूल है। फिर 10 बाहर आ जाएंगे तो you'll write d t by d t, constant बाहर आ जाता है ना, तो यहाँ पे बेसिकली आप लिखोगे 10 d t by d t is 1, ठीक है। तो acceleration का जो एस आई यूनिट है वो क्या है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो instantaneous acceleration की वैल्यू कितना है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, इतना है कहानी। तो इसको भी अच्छे से नोट डाउन करके रखो, हम लोग अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है। तो आपको क्या पूछा इस क्वेश्चन में, एक इक्वेशन देकर रखा है x is equal to this much, तो basically this is the equation for position, ठीक है। आपको पूछा position at t is equal to 0, तो 0 सेकंड में कितना होंगे पोजीशन, कितना मीटर होंगे वो पूछा। फिर velocity कितना होंगे 0 सेकंड में वो पूछा, acceleration कितना होंगे वो पूछा। Then when will the velocity become 0, तो 0 कब होंगे velocity, ठीक है। तो यानी आप बोल सकते हो कितने टाइम में, कितने टाइम में velocity 0 होंगे वो पूछा। तो बेसिकली टाइम निकलने दिया, कैसे निकालोगे, पहले हम लोग पोजीशन निकल लेते हैं 0 सेकंड में, 0 सेकंड में कितना होंगे पोजीशन, ठीक है। तो फॉर दैट आप लिखोगे at t is equal to 0 second, ठीक है, पोजीशन नंबर वन, पोजीशन पूछा ना, तो पोजीशन कितना होंगे, x is equal to four, t की जगह पे आप क्या लिखोगे, ये इक्वेशन है, t की जगह पे आप जीरो लिख दोगे, ठीक है। तो स्क्वायर है माइनस फिफ्टीन, टी की जगह पे जीरो लिखोगे, प्लस ट्वेंटी फाइव लिखोगे, ठीक है। तो ये जीरो हो जाएंगे, ये भी जीरो होंगे, तो answer will be twenty five metre, ठीक है। तो पोजीशन जीरो सेकंड में होंगे ट्वेंटी फाइव मीटर। तो बेसिकली एक नंबर लाइन खींच दो इसे, इसको हम लोग मान लेते हैं जीरो सेकंड, ठीक है। तो जीरो सेकंड में गाड़ी का जो पोजीशन है वो कितना है, ट्वेंटी फाइव मीटर, ओके। तो ट्वेंटी फाइव मीटर पे लेट्स से एक रेफरेंस पॉइंट है, ये है जीरो मीटर, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव मीटर पे गाड़ी है, कब, टाइम जीरो है, तो उस केस में आपने स्टॉप वॉच क्लिक किया तो जीरो सेकंड है, जीरो सेकंड में गाड़ी ट्वेंटी फाइव मीटर पे है, ठीक है। तो अभी टाइम बढ़ेंगे, गाड़ी मूव होना शुरू करेंगे, है ना, velocity इंक्रीज होंगे या डिक्रीज होंगे, कुछ हो सकता है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन, ठीक है। तो अभी देखो velocity पूछा ना नंबर टू में, velocity at t is equal to zero, उसके लिए हमें velocity का इक्वेशन चाहिए। जैसे यहाँ पे पोजीशन यानी डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए हम लोगों को डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन में हमने क्या किया, टाइम की जगह पे जीरो लिख दिया। ठीक उसी तरह velocity चाहिए, time t is equal to zero पे, तो for that we have we need the velocity का इक्वेशन। तो इससे velocity का इक्वेशन कैसे लिखोगे, हमें पता है v is equal to d x by d t, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे डी डी टी, इसको आप ऐसे लिखोगे minus fifteen t plus twenty five, ठीक है। तो ब्रेक द ब्रैकेट, तो ये write d t four t square minus, अभी तो शायद आप कर पाओगे डिफरेंशिएशन, ठीक है, कर लो खुद से, d d t t plus क्या लिखोगे, डी डी टी ट्वेंटी फाइव, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। तो अभी कॉन्स्टेंट्स बाहर आ जाएंगे, फोर इज कांस्टेंट बाहर आएंगे, d d t. Differentiation basically easy है और इंटरेस्टिंग भी, लेकिन प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है, गेम टाइप का होता है। डी डी टी, टी लिखोगे प्लस कांस्टेंट है ये ट्वेंटी फाइव, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन है जीरो, ओके। तो इसको आप क्या लिखोगे, फोर इंटू, ये रूल सिखाया था अभी अभी, है ना, तो यहाँ पे लिखोगे टू टी लिखोगे minus fifteen d t by d t is one, ठीक है। तो basically we can write four into two is eight, ठीक है, तो एट टी माइनस फिफ्टीन, ठीक है, ये है velocity. तो आपको पूछा t is equal to zero second में velocity कितना होंगे, तो t की जगह पे जीरो लिख दो, है कि नहीं, तो आप लिखोगे eight into zero minus fifteen and the answer is minus fifteen metre per second velocity का ऐसा यूनिट, ठीक है, ये होंगे आंसर। फाइन, इजी लगे तो आप लगे बोलना मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट पॉइंट क्या है, Acceleration at t is equal to zero, ठीक है। तो acceleration चाहिए कितना होंगे कब, t is equal to zero second में, ठीक है। For that we need the equation for acceleration. A is equal to क्या लिखोगे, dv by dt, ये फॉर्मूला है a is equal to dv by dt। तो यहाँ पे d dt लिखोगे, v की जगह पे आप क्या लिखोगे, देखो v की इक्वेशन कितना है, एट टी माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे लिखोगे eight t minus fifteen, break the bracket, तो d t eight t minus d d t, यहाँ पे लिखोगे फिफ्टीन, ठीक है। तो एट को बाहर लेके आओ, it will become d t by d t, है ना, माइनस कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन जीरो, तो you will write d t by d t is one, तो एट होंगे आंसर, ठीक है। तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो acceleration कितना होंगे जीरो सेकेंड में, इतना होंगे। क्लियर है, इजी, ओके। तो अभी नेक्स्ट पॉइंट क्या है, when will the velocity become zero. तो velocity जीरो कब होंगे, कैसे निकालोगे? हम्म, तो velocity जीरो कब होंगे उसके लिए हमें इक्वेशन चाहिए velocity की। velocity की ये इक्वेशन है, है कि नहीं? तो v is equal to eight t minus fifteen, है ना। तो velocity जीरो कब होंगे, यानी कितना टाइम में velocity जीरो होंगे, for that we need to find the time. तो velocity जीरो लिख देंगे, एट टी माइनस फिफ्टीन लिखेंगे, है कि नहीं। तो फिफ्टीन को इधर लेके आओ, okay, is equal to eight t होंगे। तो यहाँ से आप लिख सकते हो t is equal to fifteen divided by eight, okay. इसको डिवाइड करना, कुछ आंसर आएंगे और मुझे बोलना कमेंट सेक्शन में कितना होंगे सेकंड, ठीक है। तो इतना सेकंड में velocity जीरो होंगे, ठीक है, इजी है, तो प्रैक्टिस करना होगा, दैट इज मस्ट, ओके। तो आप लोग इसे नोट डाउन करके रखो, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।